जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और माँ जगत जननी माँ भवानी की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, यही कामना दिल से रहती है। तो आज हम बताएंगे आपको कि अगर जो है किसी की मतलब जैसे कि मन में विचार आते हैं सुसाइड कर जाएं, आत्मदेह कर जाएं, तो क्या ये को-, जो विचार हमारे मन में आते हैं क्या ये कोई मतलब नेगेटिव एनर्जी के भी हो सकते हैं? तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहें, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और जो है अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे जो है आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहले पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे और आपके घर में माँ दुर्गा की कृपा हमेशा बनी रहे, अन्नपूर्णा रूप से आपके घर में हमेशा वास करे। जैसा कि आपको पता है कि ये जो शरीर है एक बहुमूल्य काया है, क्योंकि इस शरीर के अंदर आकर ऋषि मुनि भी उन्होंने भी तपस्या करी है और इस शरीर से बहुत कुछ प्राप्त किया है। शरीर है तो सब कुछ है, अगर अपना खुद का शरीर साथ ना दे तब कुछ भी नहीं। और जो व्यक्ति आत्मदेह करता है वो ऐसा क्या हो जाता है कि जी वो अपने बहुमूल्य शरीर का आत्मदेह करने जा रहा है। मानो ऐसा क्या है, ऐसा क्या हो गया अनहोनी, जो माँ बाप उसको पालते हैं, बड़ा करते हैं और उनकी उम्मीदों को वो एकदम त्याग देते हैं, तो उसी समय अपने शरीर को इस प्रकार से मान लो अपने शरीर सुसाइड कर जाता है, कोई किस प्रकार से खो देता है अपने शरीर को, तो ऐसा क्या मन में आता है।
क्यों आते हैं सुसाइड कर जाते?
तो आज मैं आपको इस, इसकी बारीकी से थोड़ा सा समझाऊंगा, जिसके कारण अगर कोई व्यक्ति अगर इस प्रकार का कार्य कर रहा है तो उसके साथ किस किस प्रकार के संकेत हो सकते हैं और कौन सी चीज़ें ऐसा करने पर हमें मजबूर करती हैं और हमें इन चीज़ों से बचने के लिए क्या करना चाहिए। अगर इस प्रकार के ख्याल हमारे अंदर आ रहे हैं, कई बार व्यक्तियों के मन में ख्याल भी आते हैं कि मुझे सुसाइड कर देना चाहिए, मेरे जीवन का अब कोई भी महत्व नहीं है, मेरे जीवन का, हाँ <clears throat> कई बार क्या होता है कि बहुत सारा कर्जा चढ़ गया सिर के ऊपर, तो कर्ज के कारण वो व्यक्ति परेशान हो जाता है, अपने शरीर को बहुमूल्य नहीं मानता, अपने शरीर की अहमियत नहीं समझता, उस शरीर को वो त्याग करने की वो सोचता बस इस शरीर को मेरे को त्याग कर देना चाहिए।
हाँ, जैसे कर्जा वगैरह चढ़ जाता है तो वो लोग भी इस तरह ही सोचते हैं।
तो ऐसे सिस्टम से बचने के लिए
पर जैसे वो सुसाइड कर भी जाते हैं तो वो भी बताना आप कि ऐसे लोग फिर वो कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, क्या होता है उनका?
मैं आज सारी बातें आपको बताऊंगा। अगर आप अपने शरीर का देह का त्याग करते हैं तो अवश्य ही आपको प्रेत योनि का सामना करना पड़ेगा, आपको प्रेत योनि में भटकना पड़ेगा।
हाँ, फिर उससे तो अच्छा है कि जीवित ही रहें।
और, और प्रेत योनि जो होती है इससे भी ज़्यादा भयंकर होती है। यहाँ हमारी जैसे कि आयु कम है, पचास साल है, साठ साल है, सत्तर साल है, लेकिन प्रेत योनि की आयु जो है ट्रिपल चौगुनी हो जाती है प्रेत बनने के बाद। फिर वो अपने ही परिवार वालों को सेधता है। ये नहीं है कि आप किसी से बदला ले लोगे, फलाना कर दोगे, ये कर दोगे, समझ गए, लेकिन वो प्रेत बनने के बाद दूसरे व्यक्ति को ही तंग करता है, अपने ही परिवार वालों को।
फिर वो किसी ना किसी को, फिर उसको अपनी शरीर को तो उसने खो दिया, वो किसी और के शरीर के अंदर अपना स्थान ग्रहण करता है। जैसे कि एक मोबाइल है, उसमें दो सिम, एक सिम काम करती थी, सिम मोबाइल टूट गया, अब वो क्या करेगा, एक ऐसे शरीर में उसको शरीर देना पड़ेगा जिसमें दो सिम चलती हों। तो उसमें वो उसी प्रकार से, क्योंकि आत्मा तो है, वो परमात्मा का स्वरूप है शरीर, क्योंकि इस शरीर तो नश्वर है, पंच तत्वों से शरीर बना है, पांच तत्वों में ये विलीन होना ही होना है, आज नहीं तो कल होना है, ये तो होना ही है। अगर आपके मन में इस प्रकार के ख्याल उत्पन्न हो रहे हैं तो ये कई बार क्या होता है कि संकट की कारण भी हो सकता है। कोई ना कोई ऐसी प्रेतात्मा जिसने इस प्रकार के कार्य करे हैं, या कोई ऐसी करा कराई भी हो सकती है जिसने आपको वो ऐसा चाहता हो कि इसका जो है मारासन हो। अब मारासन विद्या के कारण भी इस प्रकार का कार्य होता है। किसी को मारने की जो विद्या है, तंत्र विद्याओं में होता है, छह मोहन विद्या जो होती है, उस कारण भी इस प्रकार का जो कार्य उत्पन्न होता है। और कई बार इस प्रकार के, जैसे कि कोई गल में अगर किस प्रकार की कोई लड़ाई तो हो ही रही है, वो कहते हैं ना सोने पे सुहागे वाला काम हो जाता है संकट के लिए, तो क्योंकि कई व्यक्ति ऐसे होता है, क्योंकि मरने के बाद क्या होता है, जब कोई आत्मा किसी भी शरीर को उसका देह का त्याग करती है तो अपने अपने साथ मिला लेती है।
हाँ, कल वाली वीडियो में भी बताया
ये इनकी जो है टोलियां बन जाती हैं, अपने साथ ही आत्मा मिलाने के बाद फिर उसी प्रकार से उसी ही घर को ही तंग करने लग जाती हैं। आपने कई बार ऐसा देखा होगा, अगर कई व्यक्ति नए वीडियो देख रहे हैं उनको इस चीज़ का नहीं पता, तो कई व्यक्तियों ने इस प्रकार देखा होगा कि किसी का चाचा आ गया, किसी का मामा आ गया, किसी का ताया आ गया, किसी का फलाना सेध रहा है, वो तो क्यों सेध जाता है ऐसे? तो कहीं ना कहीं आत्मदेह के कारण भी ऐसा होता है। तो वो अगर इस प्रकार के ख्याल आपके मन के अंदर बार बार उत्पन्न हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो नकारात्मक ऊर्जा जो है आपको प्रभाव कर रही है, आपको छू रही है, आपको मजबूर कर रही है कि आप ऐसा काम करें।
तंग कर रही है
अगर ऐसे काम से बचने के लिए क्या किया जाए, ऐसे काम से बचने के लिए कई लोग ऐसे हैं जो यंग ब्लड होते हैं, जैसे कि ओ, ओ, प्रेम के कारण, प्रेम के कारण जैसे उनका विवाह नहीं हुआ किसी के साथ, एक तरफा प्यार हो जाता है, तब भी इस प्रकार का कदम उठा देते हैं, तब तो एक किस्म का।
लव मैरिज के
और कई लोग कर्ज में, भैया कर्ज के दो कारण भी तो हो सकते हैं, या तो कहीं ना कहीं आपके ऊपर कर्ज चढ़ा है, ऐसा कर्ज चढ़ा ही क्यों है, ये भी तो क्वेश्चन मार्क लगाओ। आपको लोग जो टोक मांग रहे हैं, पैसा मांग रहे हैं, माना आपने गलती करी, आपने कोई कोमोडिटी खेली या कोई शेयर मार्केट खेला या कोई जुआ सट्टा बाजार खेला या कोई अपने आप ही कहीं से कहीं से कर्ज चढ़ता गया, तो कहीं ना कहीं कोई चीज मजबूर भी तो कर सकती है आपको ऐसा काम करने के लिए। आप सुसाइड करने से पहले अपने क्वेश्चन मार्क दिमाग में ये ये भी लगाओ कि कोई ना कोई चीज ऐसा ऐसा चाहती भी होगी कि कहीं ना कहीं आपको इस प्रकार का काम हो, और तभी तो, नहीं तो कोई क्या किस प्रकार से, अगर आप मान लो तीस पैंतीस साल की उम्र में हो तो क्या लव मैरिज के कारण तो आप कर नहीं पाओगे। अब क्या होगा, लेन देन के कारण होगा, या कोई ऐसा मजबूर, कोई एक तरफा प्यार हो, या जब होगा, या कोई ज़्यादा से ज़्यादा कोई आपको टॉर्चर कर रहा हो, या कोई आपको ब्लैकमेल कर रहा हो, या कोई ज़्यादा दबाव कर रहा हो, तब भी अपना देह का त्याग या कोई आप डर के मारे कि अब तो मेरी ज़िंदगी खराब है, मैं बदनाम हो जाऊंगा, तो ऐसा आप कहीं भी ना सोचिए, क्योंकि ये जो बहुमूल्य शरीर है भगवान क्या दिया हुआ है, ये ये सिर्फ एक धर्मशाला है, किराए पे ले रखी है, उसका रूम का किराया देना पड़ेगा आपको।
दबाव बना
आप किराया देने के लिए आए हो, यहाँ पर लेन देन करने के लिए आए हो। शरीर को त्याग करना आपके हाथ में नहीं है, ये स्वयं परम पिता परमात्मा का ही दिया दिया हुआ देह है। तो ये वो अपने समय के अनुसार ही, अगर आपने समय से पहले उस देह का त्याग कर दिया तो आपको इसका हर्जाना भुगतना पड़ेगा और चक्रवर्ती ब्याज लग जाएगा। चक्रवर्ती ब्याज का मतलब होता है प्रेत योनि, समझ गए, पिशाच योनि।
हाँ।
फिर आप अगर प्रेत योनि में चले जाते हो, फिर उसके बाद सर्प योनि चले जाते हो, फिर पिशाच योनि में चलते हो, तो उसका क्या फायदा, उसका आपको कुछ भी फायदा नहीं होगा। तो इसी प्रकार से जो मनुष्य रूपी काया मिली है,
तो आप ये भी बता दीजिए कि क्या उपाय करना चाहिए ऐसे लोगों को?
इसके जो उपाय जो होगा वो मैं आपको बताता हूं। अगर इस प्रकार के ख्याल मन में उत्पन्न हो रहे हैं तो आपको हनुमान जी का अति प्रिय पाठ कर लेना चाहिए। आपको 11 पाठ करके देखिए, आपसे करे ही नहीं जाएंगे। अगर आपके शरीर के ऊपर नकारात्मक ऊर्जा है, 11 पाठ कीजिए, आप हनुमान जी के 21 पाठ कीजिए। सुंदर कांड का पाठ बहुत ही सुंदर कांड है वो, सुंदर, मान लो आपके जीवन को सुंदर बनाने के लिए हनुमान जी का बहुमूल्य पाठ है ये। अगर इस बहुमूल्य पाठ को अपने जीवन में आप उतार लोगे तो आप भी बहुमूल्यवान बन जाओगे। आपको अपनी देह का त्याग नहीं करना पड़ेगा किसी भी प्रकार का। अगर सुंदरकांड का पाठ करना है, उसमें संपुट भी लगाना है, 60 दोहे होते हैं। इस पाठ से एक बार कीजिए तो, क्योंकि जिस पाठ का नाम ही हो गया सुंदरकांड, तो मैंने सुंदरकांड के बारे में पहले भी 3-4 वीडियो बना रखी है कि इस पाठ को सुंदरकांड क्यों कहा जाता है, ये सुंदरकांड क्यों है। तो सुंदरकांड आप पाठ जब करोगे तो उसमें पहले किष्किंधा कांड है, तो उसके बाद सुंदरकांड के 60 दोहों को एक एक दोहे के बाद आपको संपुट लगाना चाहिए। संपुट जो है उस वीडियो में मैंने बता रखा है, जो सुंदरकांड की वीडियो में मैंने बना रखी है, सुंदरकांड में किस प्रकार से आपने संपुट लगाना है। तो आप आपके मन में एकदम ही आप देखना, आप स्वयं कहोगे, यकीन मानिए जो मैं ये आपको पाठ बता रहा हूं, जब आप इस पाठ को करोगे आपकी जो निर्मल काया है ना वो एकदम बलवान हो जाएगी। आपके शरीर में अगर नकारात्मक ऊर्जा के कारण आप सुसाइड करने की सोचो या कोई पहाड़ जैसा बोझ भी आया हुआ है, अगर आप सोचते हो कि कई बार ये नहीं कि आत्मा ही है, या कोई कई बार ऐसा होता है कि जिस व्यक्ति के शरीर में जज्बा ही नहीं होता, वो बस ये सोचता है कि हौसले के कारण वो कमजोर हो जाता है, तो कई लोग इस प्रकार का कदम उठाते हैं, तो आप मजबूत बन जाओगे।
टेंशन हौसला नहीं।
इस पाठ के अंदर अतुलित बल है, अतुलित बल, क्योंकि इस पाठ से क्या है कि हनुमान जी ने मां सीता के दर्शन पाए हैं, तो वो बहुत सुंदर विचित्र विचित्र है कार्य है, क्योंकि जब हनुमान जी के मन को भाता है, क्योंकि राम नाम का उसमें चरित्र है, और जब राम नाम का चरित्र, हनुमान जी आपके देह का त्याग करने देंगे, क्या बात करते हो आप, आपके देह का तो त्याग ही नहीं करने देंगे वो आपको, वो आपको मजबूत बना देंगे वो, क्योंकि आप उन्हें हाँ, क्योंकि वो ऐसी बुद्धि, ऐसी तीक्ष्ण बुद्धि आपको प्राप्त करवाएंगे कि आप स्वयं कहोगे कि हमें देह का त्याग नहीं करना।
बल बुद्धि के दाता है। बल भी आएगा और बुद्धि भी आएगी।
बुद्धि भी आएगी, बल भी आएगा। क्योंकि ये बात याद रखना, सुंदरकांड का पाठ सब पाठों में श्रेष्ठ माना जाता है। अगर इस पाठ को करोगे तो आप स्वयं पवित्र हो जाओगे। कभी ऐसा करने की सोचना भी मत, नहीं तो आपको प्रेत योनि, पिशाच योनि, सर्प योनि का सामना करना पड़ सकता है।
और कभी भी सोचना भी मत।
आप कभी सोचो मैं पितर बन जाऊंगा।
और फिर परिवार को ही परेशान होते हैं परिवार।
जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपका कल्याण करे और माँ जगत जननी माँ भवानी अंबिके की कृपा आपके घर में वास करे।
जय माता।
जय माता।